दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा सरकार एचएसएससी और सीईटी उम्मीदवार, इसको लेकर जो गलियारे में क्या चर्चा हो रही है इसके ऊपर भी न्यूज़ आई है। इसके अलावा ग्रुप डी भर्ती, हरियाणा पुलिस वेटिंग, पंद्रह दिनों में क्या बड़ा धमाका होगा, पूरी इन्फॉर्मेशन विस्तार से आपको बताएंगे। कल की जो एक घंटे तक मीटिंग चली है उसमें क्या रहा है। इसके अलावा सीईटी के तहत किन उम्मीदवारों को लिया जाएगा और बिना सीईटी किन को लिया जाएगा, वो भी विस्तार से इस वीडियो में चर्चा करेंगे। उससे पहले साथियों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हरियाणा का विश्वसनीय चैनल जो लगातार आप तक सबसे पहले और विश्वसनीय अपडेट पहुंचाता है। तो पहले साथियों देख लेते हैं गलियारे में हरियाणा सरकार, कर्मचारी चयन आयोग, सीईटी और उम्मीदवारों की ही चर्चा हो रही है। ये साथियों आपको भी पता है क्या क्या हो रहा है आजकल। सीईटी की घोषणा हुई, उस समय नई भर्तियां जो भी उस समय भर्तियां चल रही थी उनको रद्द करके सीईटी के अंडर कर दिया गया। अब साथियों सीईटी अच्छे के लिए लाया गया था या नहीं, ग्रुप छप्पन सत्तावन के पेपर को करवाने के लिए रात को भी सुनवाई हुई और अब लापरवाही दिखाई जा रही है। इसी को लेकर इसमें बताया गया है युवा असमंजस की स्थिति में है, इसमें कोई दो राय नहीं है। विधानसभा में भी मुद्दा उठा है। अब साथियों मामला यहाँ है, सीईटी नोटिफिकेशन के कारण पहले से चल रही भर्ती प्रक्रिया रद्द करनी पड़ी, इससे भी युवा नाराज़ हैं। वैसे तो युवाओं की मांग सीईटी क्वालिफाई नेचर का हो, का होना चाहिए, युवाओं की मांग है और वो जायज़ भी है। साथियों सीएम मनोहर लाल ने विधानसभा में भी इसके बारे में कहा था कि आगे विचार किया जाएगा, क्या संशोधन किया जा सकता है, यानी कि संशोधन तो कन्फर्म है, अब क्या करना है ये आगे विचार किया जाएगा। गलियारे में चर्चा है कि जिस तरह कांग्रेस नेता इस मुद्दे को उठा रहे हैं उसका असर आगामी चुनाव में भी पड़ सकता है। ये तो थी साथियों सीईटी की खबर। अब अनशन और जवाहर यादव का क्या कनेक्शन हो गया है ये देखना बेहद ज़रूरी है। उससे पहले साथियों ये खबर देख लीजिए। खिलाड़ियों के लिए ग्रुप डी की भर्ती का जल्द संशोधित परिणाम जारी किया जाएगा, यानी कि रिवाइज रिजल्ट है वो जारी किया जाएगा। खिलाड़ियों की नौकरी को लेकर सीएम आवास पर बैठक में दो बड़े फैसले लिए गए हैं। इसमें साथियों युवाओं के लिए कुछ गुड न्यूज़ दी गई है, वो देखना बेहद ज़रूरी है।
2018 की भर्ती में खिलाड़ियों के कोटे का संशोधित परिणाम जारी किया जाएगा। ऐसे में वेटिंग में चल रहे खिलाड़ियों को मौका मिलेगा, जबकि दूसरी तरफ ग्रुप सी के तीन प्रतिशत कोटे में ओएसपी के बाद बाकी बचे पदों पर ईएसपी को मौका दिया जाएगा। इसके लिए उनसे आवेदन लिए जाएंगे। खिलाड़ी वेटिंग लिस्ट की मांग को लेकर पंचकुला में कई दिनों से प्रदर्शन कर रहे थे। सीएम की ओएसडी जवाहर यादव ने उन्हें मामला निपटाने का आश्वासन दिया। सीएम आवास पर हुई बैठक में हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के अलावा सीएमओ के कई सीनियर अधिकारी भी मौजूद रहे। एक घंटे से ज़्यादा समय तक यह बैठक चली। बताया गया कि ओएसपी को सीधे नौकरी मिलेगी, जबकि ईएसपी को सीईटी पास करना होगा। ये बात हो रही है साथियों ग्रुप सी भर्ती की। करीब एक हज़ार खिलाड़ियों ने सीईटी पास भी किया हुआ है, जिसमें कई तो बिना कोटे के आधार पर भी नौकरी लग सकते हैं। सीएम के ओएसडी जवाहर यादव ने बताया कि जल्द ही पुलिस की वेटिंग लिस्ट भी जारी कर दी जाएगी। साथियों, पुलिस की वेटिंग लिस्ट जल्द जारी करने की घोषणा की गई है और ये घोषणा करने की उनका जो लाइव वीडियो है वो भी हमने चैनल के ऊपर कल रात को ही अपलोड कर दिया था, वो आप जाकर देख सकते हैं अगर नहीं देखा है तो। और साथियों, 600 से ज़्यादा कैंडिडेटों की वेटिंग लिस्ट आने वाली है पुलिस भर्ती में। अब इसकी ग्रुप डी भर्ती वाले की बात करें तो 342 पद खाली रह गए हैं। प्रतिभागियों ने वेटिंग लिस्ट की मांग की, तर्क दिया गया कि एक साल से ज़्यादा वेटिंग लिस्ट जारी नहीं हो सकती। इसके लिए अब रिवाइज रिजल्ट जारी कर देंगे। अगले पंद्रह दिनों में सभी प्रक्रिया पूरी कर ली जाएंगी, यानी कि पंद्रह दिन में बड़ा धमाका हो जाएगा साथियों। पंद्रह दिन का समय बचा है। तो साथियों, ये थी ग्रुप डी और हरियाणा पुलिस भर्ती की बात। इसके अलावा खिलाड़ियों की सीईटी भर्ती का मामला है, वो भी लगभग इस मीटिंग में सोल्व हो गया है। ईएसपी को सीईटी पास करना होगा और एसपी ओएसपी को सीधे नौकरी दी जाएगी। अब ये इसमें डिसीजन लिया गया है, तो आप ये देख सकते हैं। इसके अलावा और भर्तियों से रिलेटेड आपको कौन सी भर्ती की जानकारी चाहिए आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।